तीन दिन बासी मूख खालो, पूरी जिंदगी, सुगरो, कॉलोस्टोल, पेट के रो, मोटापा, हडियों की कमजोरी और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होगी, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की इस वड़े में हम आपको एक ऐसी चमतकारी चीज के पूरा स्रीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा, आपके स्रीर में यदि पहले से कोई बीमारी है, तो वो भी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी, दोस्तो आपको ये पेट के रोग कभी नहीं होगी, और दोस्तो ये हमारी पेट के रोग, कबज, पेट में गैस, और ये एस पापा है, और आप अपनी पेट की चर्वी को बड़ी तेजी से कम करना चाहते हैं, और बिलकुल सलिम, फिट और ताकतवर बनना चाहते हैं, दोस्तो ये नुस्का आपके इस इच्छा को पूरा करेगा, दोस्तो ये नुस्का आपके पेट की चर्वी को मक्खन की तरह पि इलाज करेगा, दोस्तों यदि आपके सरीर में ये बैड को लौस्टोल बड़ा हुआ है और आप अपने सरीर के इस बड़े हुए बैड को लौस्टोल को कम करना चाहते हैं, तो दोस्तों तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वर्दान के इतना हैं काम करेगा, और आपके इस सरीर की इस कोलोस्टोल की समस्चा का इलाज करेगा इस bad कोलोस्टोल को कम करेगा जिससे आप बहुत त्रहें की बीमार्यों से बच रहेंगे दोस्तों यदि आपको heart blockage है या आपको heart attack के आने का डर है तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान है क्योंकि यदि आप इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो इससे आपके हार्ट की सभी तरहें की ब्लोकेज खुल जाएंगे और दोस्तों यह बात तो आपको पता भी है कि यदि आपको कॉलोस्ट्रोल की समझचर नहीं होगी तब आपको हार्ट की प्रोलम भी नहीं होगी यह हार्ट ब्लोकेज भी नहीं होगी और जब आपको हार्ट ब्लोकेज नहीं होगी तब आपको हार्ट अटेक भी नहीं आएगा यानि ये नुसका कॉलोस्ट्रोल का इलाज करेगा Heart Blockage का इलाज करेगा और इस Heart Attack का भी इलाज करेगा और उल्टा आपको इन दिल के बहुत त्रहें के रोकों से बचाएगा और आपके दिल को मजबूत करने का काम भी करेगा दोस्तों ये आपकी हडियों की कमजोरी का भी इलाज है आपकी हडियों को वजर के समान मजबूत बनातेगा और दोस्तों यदि आपके सरीर की हडियां मजबूत होंगी तब आपको बहुत त्रहें के हडियों के दर्द या जोडों के दर्द घुटनों के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा क्योंकि 90% लोगों को जो भी जोडों का दर्द या घुटनों का दर्द होता है उसकी जो मुखे वज़य होती हैं वो होती है दोस्तों हमारे सरीर में कैल्सियम की कमी है यनि हडियों की कमजोरी और ये नुस्का आपकी हडियों की कमजोरी का इलाज करेगा जिससे आप इस त्रहें के रोगों से बच रहेंगे दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी दोस्तो ये नुस्खा आपके लिए वर्दान है और इसके साथ ही यह मोतिया बिंद जैसे रोगों में भी एक चमतकारिक परभाव दिखाता है दोस्तो इस नुस्खे को हर रोज लेने से आपकी आँखों की रोशनी बढ़ चाहेगी दोस्तो यदि आपको डायबटीज है तो डायबटीज वाले रोगियों के लिए ये नुस्खा एक वर्दान गीत रहन काम करता है और आपके सुगर के लैवल को कंट्रॉल करने का काम करता है और दोस्तो ना सरफ आपके सुगर के लेवल को कंट्रोल करेगा बलकि इसरफ डाइबटीज के बीमारी के का जो भी कॉम्पलिकेशन होते हैं आपको उन सब से भी बचा कर रखेगा यानि डाइबटीज के बीमारी के सासथ आपके सरीर के बहुत त्रहें के रोगों का भी इल दाज करेगा दोस्तो किड़नी के मरीजों के लेवी ये बहुत अधिक कारगर है और किड़नी को हेल्थी बनाई रखने का काम करता है दोस्तो यदि आपको अपने दिमाग को तेज करना है तब भी दोस्तो आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए क्योंकि इस नुस्ख दोस्तो कलोंजी, iron, sodium, calcium, potassium और fiber जैसे बहुत सारे mineral और nutrition से भरपूर हैं। लगबग 15 amino acid वाला कलोंजी सरीर के लिए जरूरी protein की कमे को पूरा करता है। दोस्तो कलोंजी का तेल रक्चाप को कम और अस्थमा रोग के लिए बहुत अधिक कारगर है। यह कोलोस्टोल लेवल को भी सही करने का काम करती है। यह एक अच्छा antioxid है जो आपके चहरे को जमा बना करता है। दोस्तो यदि आप कलोंजी का 7 हारोज करते हैं तो इससे आपक आपके चहरे पर जुरिया नहीं बढ़ती है। आपका चहरा दमकता चमकता रहेगा। तो आएए दोस्तो अब जानते हैं आपको यह तो पता चल गया कि कलोंजी को खाने से यह फाइदे हैं। और वो कलोंजी है जो आपके स्रेर की हरत रहें की बीमारी का इलाज कर सकती है अब जानते हैं कि आपने इस कलोंजी का परियोग करना कैसे हैं। दोस्तो आपने क्या करना हैं। एक चमच कलोंजी का लेकर रात बर एक गिलास पानी में भीवोकर रखते हैं। और सुबे बासी मूँ आपने उस पानी को पी लेना है और इन कलोंजी के बीजों को भी चब सबी फाइदों के बारे में आपको बताएंगे तो वीडियो बहुत अदिक लंबी हो जाएगी बस कहने का भाव ये है कि AD से लेकर चोटी तक आपके स्रीर में यदि कोई भी बीमारी है तब आप उसमें कलोंजी का परियोग कर सकते हैं और अपनी उस बीमारी का इलाज कर सकते हैं इतना चमतकारी है कलोंजी का सेवन अब जानते हैं कि किने लोगों को कलोंजी का परियोग नहीं करना चाहिए वो भी जरूरी होता है दोस्तों यदि पित दोस वाले लोग हैं उनको कलोंजी का परियोग नहीं करना चाहिए जिनके सरीर की परकृति करम है उनको भी कलोंजी का परियोग नहीं करना चाहिए वो सर्धियों के अंदर कलोंजी का परियोग कर सकते हैं लेकिन आज कल के लिए नहीं जिन लोगों को अमासे में जलन या खराबी की समस्या है उनको भी कलुंजी का परियोग नहीं करना चाहिए। और दोस्तों इस कलुंजी को लेने से माचिक दर्म जल्दी आसकता है। इसलिए महीलाओं को भी इसका समझ कर ही सेवन करना चाहिए। और गरबावस्ता के दोरान कलुंजी का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। और बच्चों और स्तनपान कराने वाली माताओं इससे समीत मातरा में ले सकती है। तो दोस्तों आप भी कलुंजी का परियोग करके अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना सकते हैं। और अपनी सरीर की बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी। और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी। ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों।